Hi friends, welcome है हमारे GS India YouTube channels पर। Today we have selected test number 197। Friends, ये हमारा टेस्ट नंबर एक सौ सत्तानवे है। इस पे बात करेंगे काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक जो शायद अभी तक नहीं पढ़ाया और इस पे कुछ इक्का दुक्का क्वेश्चन बताए थे, लेकिन ये क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। ये dosage calculation and other calculation हैं जो आपको आने चाहिए, आपको पता होना चाहिए। जो हॉस्पिटल्स में मानक लिए जाते हैं, जिस हिसाब से डोजेज दिए जाते हैं, ठीक है, उनके बारे में बात करेंगे और जो भी मानक हैं क्यूबिक मीटर, किलोमीटर, ग्राम, उनके बारे में समझेंगे। और ये क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछे गए हैं और इसके अलावा ये इंटरव्यू में भी पूछे जाते हैं, ठीक है, और इंटरव्यू में भी ये क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। ये नर्सिंग के अलावा, नर्सिंग में तो क्वेश्चन पूछे गए, नर्सिंग के अलावा भी ये अदर एग्जाम्स में भी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, ठीक है। ये ऑल स्टेट के जितने भी Nursing Exams होते हैं सभी के लिए हेल्पफुल होंगे। आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर ऑल स्टेट के C H O, A N M, G N M, staff nurse, B S C nursing, post B S C nursing, P C S nursing officer, M P H W, E S I C, E S I C exams और B F H S, M P H W, Haryana staff nurse, Punjab, Uttar Pradesh, Rajasthan, Kerala, Maharashtra, सभी के लिए समान रूप से उपयोगी क्वेश्चन ऑल स्टेट के लिए। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पढ़ें, फिर इसके बाद आंसर बताएं। अगर आपको आंसर आए तो जरूर अपने आंसर बताया करें, इससे आपका टेस्ट कॉन्फिडेंस अच्छा होगा। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। लास्ट बताया आपने कितने क्वेश्चन सही किए। Question number first, one M L में कितने सी सी होते हैं? How many C C are in one M L? According to option you have to select the right answer. क्या होगा इसका राइट आंसर? कमेंट करें। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा वन सी सी। क्या होगा? One C C. One M L जो होता है ये कितने सी सी के बराबर होता है? ये वन सी सी के इक्वल टू होता है। कितने? वन सी सी के इक्वल टू होता है। अब देखिए सी सी का मतलब क्या होता है? क्यूबिक सेंटीमीटर होता है। क्या होता है? Cubic centimetre. आपको ये पॉइंट लिख लेना चाहिए, one M L equal to one C C मतलब क्यूबिक सेंटीमीटर होता है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर टू। क्वेश्चन नंबर दूसरा पढ़ें आप, फिर इसके बाद आंसर बताएं। क्वेश्चन नंबर दूसरे में पूछा गया फाइव एम एल कितने टीस्पून के बराबर होता है? Five M L is equal to how many teaspoon? क्या है इसका राइट आंसर? क्या होगा राइट आंसर? कमेंट करिए आंसर अपना। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है वन टी स्पून। क्या? वन टी स्पून। इसी को कभी-कभी इस तरह लिखा जाता है वन टी एस पी। तो इसका मतलब आपको समझना है, ये टे, ये लिखा है tea spoon, T equal to tea होता है मतलब चाय वाला टी, और एस पी का मतलब होता है spoon, one teaspoon. Okay, five M L किसके बराबर होता है? ये वन टीस्पून के बराबर होता है। ओके, या आप यूँ समझिए कि one teaspoon, one T S P जो होता है ये फाइव एम एल के इक्वल टू होता है। एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं C H O, staff nurse, A N M, G N M सभी में, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर टी एस पी का मतलब यहाँ पर डिफाइन किया गया टी स्पून होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर question number three. Question number three पढ़े, फिर इसके बाद आंसर बताएं। लास्ट में हम रिवीजन भी करेंगे इन क्वेश्चनों का, ठीक है। वन टेबल स्पून में कितने एम एल, एम एल के बराबर होता है? वन टेबल स्पून कितने एम एल के बराबर होता है? वन, ये वन टेबल स्पून जो होता है इसको टी बी एस पी लिखा जाता है। डॉक्टर्स क्या करते हैं, अपने पर्चे में इसको डिस्क्राइब करते हैं या मेंशन करते हैं वन टी बी एस पी या वन टी एस पी। तो उसका मतलब होता है अगर टी एस पी लिखा है तो इसका मतलब होता है टी स्पून, मतलब चाय वाला चम्मच। अगर ये वाला लिखा है टी बी एस पी तो टी बी का मतलब होगा table, T B equal to क्या होगा टेबल। एस पी का मतलब मैंने बता दिया है, उसका एस पी का मतलब होता है, अ, स्पून। ओके, तो one table spoon is equal to how many M L, क्या होगा इसका राइट आंसर? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर। ये राजस्थान सी एच ओ में क्वेश्चन में पूछा गया है, ठीक है, राजस्थान सी एच ओ में क्वेश्चन ये पूछा जा चुका है कि वन टेबल स्पून कितने एम एल के बराबर होता है, ये पंद्रह एम एल के बराबर होता है। Option B is the right answer. यहाँ पर देख सकते हैं one table spoon is equal to fifteen M L, पंद्रह एम एल के बराबर होता है। नेक्स्ट है पॉइंट, सॉरी क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर फोर, क्वेश्चन नंबर फोर पढ़े फिर इसके बाद आंसर बताएं। वन टेबल स्पून, अब यहाँ पर आपको फिल करना है कि यहाँ पर क्या भरा जाएगा अकॉर्डिंग टू ऑप्शन। एक टेबल स्पून में कितने टी एस पी होते हैं, कितने टी स्पून होंगे, आप अपना दिमाग लगा के यहाँ पर कर सकते हैं। जैसे कि आपको पता है कि एक जो, एक जो टी स्पून होता है उस पर कितने एम एल होते हैं, आपको पता है कि एक टी स्पून में, एक टी स्पून में कितने पाँच एम एल होते हैं और पाँच एम एल होते हैं। और एक जो टेबल स्पून होता है ना, जो एक टेबल स्पून होता है इसमें कितने एम एल होते हैं, पंद्रह एम एल होते हैं। कितने, पंद्रह एम एल होते हैं। तो इसका मतलब ये तीन टेबल स्पून, तीन टी स्पून जो होंगे वो किसके बराबर होंगे, एक टेबल स्पून के बराबर होंगे। क्योंकि आपको पता है एक जो चाय वाला चम्मच होता है ना उसमें कितने एम एल होते हैं, पाँच एम एल होते हैं, ठीक है, कितने एम एल होते हैं, पाँच एम एल होते हैं। और जो एक टेबल स्पून होता है, जो टेबल स्पून होता है ना उसमें कितने एम एल होते हैं, उसमें पंद्रह एम एल होते हैं। तो इसका मतलब चाय के जैसे एक चाय वाला पाँच एम एल के बराबर होगा तो चाय जैसे कितने हो जाएंगे, तीन हो जाएंगे। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। कितना होगा, option C T, sorry three T S P, इसका मतलब होगा तीन चाय वाले चम्मच। एक टेबल स्पून किसके बराबर होगा, तीन चाय वाले चम्मच के बराबर। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। Okay, one, sorry three T S P लिखा जाएगा। अब चलते हैं यहाँ पर देख सकते हैं कि टी बी एस पी का मतलब है टेबल स्पून और टी एस का, टी एस पी का मतलब है टी स्पून। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पर फाइव, क्वेश्चन नंबर फाइव पढ़े फिर इसके बाद आंसर बताएं। वन लीटर में कितने एम एल होते हैं, क्या होगा इसका right answer, how many M L are in litre, क्या है इसका राइट आंसर? इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, वन थाउजेंड एम एल होते हैं। कितने, वन थाउजेंड एम एल होते हैं। एक लीटर में कितने मिलीलीटर होते हैं, एम एल का मतलब होता है मिलीलीटर, तो एक हज़ार एम एल होते हैं, एक हज़ार मिलीलीटर होते हैं। ये इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, इंटरव्यू में भी पूछे जाते हैं, एग्जाम्स में भी आपके रख दिए जाते हैं, क्योंकि आपको ये सभी मानक पता होना चाहिए, ये बेसिक है आपका। ओके, ये चीज़ें आपको आनी चाहिए। ये लिखा है one litre is equal to one thousand M L. Okay, M L का मतलब होता है मिलीलीटर, ये भी पूछ लिया जाता है। एम एल में, एम एल में एल का मतलब क्या है, ठीक है, ये लीटर होता है, एम का मतलब होता है मिलीलीटर, एक साथ पढ़ा जाता है इसे मिलीलीटर। ओके, मिलीमीटर मत पढ़ना, मिलीमीटर के लिए एम एम आता है, क्या मिलीमीटर के लिए एम एम आता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर सिक्स, क्वेश्चन नंबर छठा पढ़ें फिर इसके बाद आप आंसर बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, वन एम जी में कितने एम सी जी होते हैं, how many M C G are in one M G, one M G में कितने एम सी जी होते हैं। एम सी जी का मतलब होता है माइक्रोग्राम, क्या होता है, माइक्रोग्राम। आप यहाँ पर आप बता सकते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा।
इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी है, वन थाउजेंड एम सी बी होते हैं। कितने? वन थाउजेंड एम सी बी होते हैं, एक हज़ार माइक्रोग्राम होते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यहाँ पर देख सकते हैं एम जी को यहाँ पर डिस्क्राइब किया गया है कि वन मिलीग्राम, एम जी का मतलब होता है मिलीग्राम, और ये और जो एम सी जी लिखा होता है इसका मतलब होता है माइक्रोग्राम। क्या कहते हैं? माइक्रोग्राम। ओके, तो एक एम जी में कितने माइक्रोग्राम होते हैं? एक हज़ार माइक्रोग्राम होते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना एक M G is equal to one thousand microgram होंगे। ओके, वन थाउजेंड माइक्रोग्राम। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर है सेवन। क्वेश्चन नंबर सेवन पढ़ें, फिर इसके बाद आंसर बताएं आप। क्वेश्चन नंबर सात का आंसर क्या होगा? एक ग्राम में कितने मिलीग्राम होते हैं? एम जी लिखा है यहाँ पर मिलीग्राम, ठीक है। एम जी का मतलब होता है milligram. How many M G are in gram. आपको यहाँ पर समझ में आ रहा होगा, दोनों एक जैसे तो नहीं लग रहे हैं आपको, ठीक है। ये एम जी लिखा है, एम जी का मतलब होता है मिलीग्राम, और ये लिखा है जी एम, जी एम का मतलब होता है ग्राम। ग्राम के जो इंटरनेशनल सिंबल है कैप जी भी होता है और जी एम भी होता है, ठीक है। दोनों लिए जाते हैं डॉक्टरी फॉर्म में, मतलब मेडिकल्स में दोनों यूज किए जाते हैं, ठीक है। कभी कभी डॉक्टर्स क्या करते हैं, टू ग्राम लिख देते हैं इस तरह, कुछ डॉक्टर्स क्या करते हैं टू एम जी लिखते हैं, तो इस दोनों का मतलब ग्राम ही पढ़ा जाता है। अगर जी भी लिखा हो इसका भी मतलब ग्राम होता है, अगर जी एम लिखा हो इसका मतलब भी ग्राम होता है। ओके, उम्मीद करता हूँ आप समझे होंगे। आप यहाँ पर देख लें, फिर इसके बाद आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। कमेंट करिए इसका आंसर। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी होगा। क्या ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा? Okay, one thousand M G. एक ग्राम में एक हज़ार मिलीग्राम होते हैं। कितने? एक ग्राम में एक हज़ार मिलीग्राम होते हैं। तो आपको इस तरह लिख लेना चाहिए और इनको याद कर लेना, ठीक है, रट्टा मार लेना, क्योंकि ये इंटरव्यू में भी पूछे जाते हैं और जनरली भी पूछ लिए जाते हैं। अगर नहीं भी मान लो आपके एग्जाम्स में आए, कम से कम अपने लड़कों बच्चों को पढ़ाओगे, भाई बहन को भी बताओगे, ठीक है, क्योंकि ये क्या है छोटी मोटी बातें हैं, लेकिन क्या है लोग इन्हीं में फंस जाते हैं, ठीक है। मैंने कई बार नोटिस किया है, कई लोगों से मेरी बातचीत हुई है, तो उस पर क्या होता है ये क्वेश्चन इंटरव्यू में पूछे जाते हैं। आप अगर कहीं प्राइवेट हॉस्पिटल्स वगैरह में अगर आप इंटरव्यू देने जाते हैं तो उसमें भी ये पूछ लिए जाते हैं, छोटी छोटी बातें पूछी जाती हैं। एम एम एस जी का मतलब में एस जी का मतलब क्या है, कितने एम एम कितने डेसीमीटर, ये सारी चीज़ें पूछी जाती है, ठीक है। तो ये छोटी मोटी बातें ही आपको आनी चाहिए, ठीक है। आपको कितना भी लाने चाहिए लेकिन ये छोटी मोटी बातें आपको आनी चाहिए। छोटी कहें या बड़ी कहें कोई बात नहीं, क्वेश्चन क्वेश्चन होता है। ओके, तो यहाँ पर देख लिया वन ग्राम is equal to कितना होता है, one thousand milligram. Okay, one gram is equal to one thousand M G. Next है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर एट, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर एट एग्जाम्स में पूछा गया है ये क्वेश्चन। ये लिखा है वन ओ जेड में कितने एम एल होते हैं। ये भाई ओ जेड का मतलब आपको बता दें क्या होता है। ओ जेड का spelling O U N C E, इसे ओंस पढ़ा जाता है। क्या ओंस? हिंदी में जो बंदे लिखेंगे तो वो इस तरह लिखेंगे, ठीक है, ओंस। वन ओंस में कितने एम एल होते हैं, लेकिन आपको इस तरह लिख लेना चाहिए और जानकारी के लिए ओंस ये लिखा हुआ है, ठीक है आपके।
अब यहाँ पर देख ले how many M L are one O Z, ठीक है, ओन्स पढ़ा जाता है इसी को। क्या होगा इसका राइट आंसर, कमेंट करें। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर। एग्जाम्स में ये दो तीन बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ठीक है। वैसे ये उनतीस दशमलव के समथिंग होता है, ठीक है, ट्वेंटी नाइन पॉइंट के पास कुछ ऐसे करके जाता है, लेकिन ये तीस के नियर माना जाता है, ठीक है। तो इसलिए one ounce equal to thirty M L होता है, कितना, तीस एम एल होता है, ओके। तो ये आपको याद कर लेना है और रट लेना है। नेक्स्ट है, यहाँ पर पॉइंट लिखे, आप इन्हें समझ ले। कभी-कभी क्या होता है, एग्जामिनर या कई बुकों में आपने देखा होगा कि एफ एल ओ जेड करके लिखा जाता है, ठीक है। एफ एल का मतलब फ्लूइड होता है, ओ जेड का मतलब ऑन्स होता है। तो घबराना नहीं आपको, हिम्मत के साथ सामना करना कोई भी क्वेश्चन हो, और हमें याद करना कि मैंने क्या बताया था आपको, ठीक है। ये लिखा है F L O Z, okay. तो ओ जेड भी लिखा होगा तभी मतलब तीस ही एम एल के बराबर होगा, और एफ एल ओ जेड होगा तभी तीस ही एम एल का मतलब होगा। एफ एल इस वजह से मेंशन कर दिया जाता है कि ये एक प्रकार का लिक्विड है या फ्लूइड है, ठीक है। कोई भी वन ओ जेड दिया जाएगा वो तीस एम एल होगा, और ये मिलीलीटर, एम एल क्या बताता है, ये मिलीलीटर बता रहा है, और एफ एल ये बताता है कि ये फ्लूइड है, फ्लूइड मतलब लिक्विड है, कोई द्रव चीज़ है, ठीक है। कोई भी मेडिसिन होती है आपको पता है वो द्रव या लिक्विड में हो सकती है, जैसे कि कोई, कोई सिरप टाइप हो गई या पिलाना हुआ। तो यहाँ पर अगर ऐसा लिखा हो तब भी आंसर यही होगा, अगर इस तरह लिखा हो वन ओन्स इक्वल टू तब भी आपका आंसर यही होगा तीस एम एल, ओके। और जो हिंदी मीडियम से इसे ओन्स को ऐसे आप लोग लिख लेंगे, और इसका जो शॉर्ट फॉर्म है ओन्स, एक ही मात्रा लगाना आप, ठीक है। ओन्स ये इस तरह आप लिखेंगे, और ओजेड लिख लेना, इसी को ओजेड शॉर्ट फॉर्म में बोला जाता है, ओके। तो उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे, तीस एम एल के बराबर होंगे। जितनी भी बातें बताई सभी तीस एम एल के बराबर हैं, लेकिन कई कई बुकों में कई जगह डिफाइन किया गया है डिफरेंट डिफरेंट टाइप से, तो हो सकता है आपका कन्फ्यूजन हो, लेकिन यहाँ से आपको क्लियर हो गया होगा ये कितने के बराबर होता है, ओके। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर है आपकी स्क्रीन पर नाइन, क्वेश्चन नंबर नाइन पढ़ें फिर इसके बाद आंसर बताएं। क्वेश्चन नंबर नवा ये लिखा है एट ओ जेड में, एट ओन्स में कितने कप होते हैं। एट ओन्स या एट ओ जेड पढ़ लीजिए आप, how many cups are in, okay. यहाँ पर आप uh, लिख लेना are in eight, eight O Z, okay. कितने आठ ओ जेड या आठ ओन्स में कितने कप होते हैं, क्या होगा इसका राइट आंसर? आंसर ए होगा, सॉरी ऑप्शन ए होगा, वन कप होता है। कितना? एक कप होता है। या आप यूँ समझे एक कप में कितने ओन्स होते हैं, आठ ओन्स होते हैं। कितने? आठ ओजेड होते हैं। आप इस तरह याद कर सकते हैं कि एक कप में आठ ओजेड होते हैं। यहाँ पर देख लें वही बात मेंशन की गई है, ये इस तरह भी लिखा जाता है एग्जाम्स में eight F L O Z, इसका मतलब होता है एफ एल फ्लूइड, ओ का मतलब होता है ऑन्स। तो आठ ओ जेड में वन कप होता है, या यूँ आप लिख लेना कि एक कप, एक कप इजकल टू कितना होता है eight F L O Z. उम्मीद करता हूँ समझे होंगे आप। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर टेन, क्वेश्चन नंबर टेन पढ़ें फिर इसके बाद आंसर बताएं आप। क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर क्या होगा?
वन मीटर कितने सेंटीमीटर होते हैं, यहाँ पर बताना है आपको वन मीटर में कितने सेंटीमीटर। काफ़ी सिंपल है, पता होगा आपको वन मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए है, वन मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं। ये कई बार डॉक्टर्स पूछ लेते हैं इंटरव्यू में, जो लोग जॉब करने जाते हैं, प्राइवेट इंटरव्यू देते हैं, या उनसे पूछ लिया जाता है कि मान लो कि जैसे कोई भी चीज़ें होती हैं हॉस्पिटल में, मीटर सेंटीमीटर का भी यूज होता है, कई चीज़ें मापी जाती हैं, उनको बताया जाता है ये चीज़ इतनी दूरी पर इतने मीटर पर लटकाना है, इसको इतने हैंग करना है, ये इतने मीटर का होना चाहिए, उतने मीटर का होना चाहिए। तो पता होना चाहिए कि आपको एक मीटर अगर बोला गया तो इसका मतलब हो सकता है मीटर आप जानते हो, सेंटीमीटर नहीं जानते हो, या कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, ठीक है। ज़्यादातर छोटे पैमाने यूज किए जाते हैं, ओके, लेकिन आपको पता होना ज़रूरी होता है ये सभी बातें। यहाँ पर देख सकते हैं आप one metre is equal to hundred centimetre. Next है क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, question number eleven. Question number eleven पर पूछा गया है वन सेंटीमीटर कितने मिलीमीटर के बराबर होता है, मतलब one C M equal to how many M M, how many millimetre are in one centimetre. क्या होगा इसका राइट आंसर, कमेंट करें। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है टेन एम एम। कितना, ten M M. Okay, one centimetre में कितने एम एम होते हैं, one C M equal to ten M M होते हैं। ओके, उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे, ये आपको याद कर लेना है। और इसके लिए एक ट्रिक भी होती है, वो हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। यहाँ पर वीडियो थोड़ा बड़ा हो जाएगा इसलिए मैं यहाँ पर डिस्क्राइब नहीं कर रहा हूँ, आपको ज़्यादा याद नहीं करना पड़ेगा, लेकिन ये पॉइंट याद ही करने हैं, ठीक है। ये आपको एग्जैक्ट पॉइंट टू पॉइंट आने चाहिए, रटा होना चाहिए आपको, ठीक है, क्योंकि ये बेसिक है, ठीक है, ये ज़्यादा डिफिकल्ट चीज़ें नहीं है, बेसिक है, ये आपके बुढ़ापे तक काम आएंगी आज अगर पढ़ लिए आप। ओके, कभी भी इनका यूज जो होता है, जितने भी क्वेश्चन इनका यूज डेली बेसिस पे होता है, ठीक है, कहीं पर कोई भी व्यक्ति आपसे पूछ सकता है या हर एक मामले में इन सभी चीज़ों का यूज होता रहता है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, वन डेसीमीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, यहाँ पर बताना है आपको वन डेसीमीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। क्या option A, one D M equal to होता है one ten centimetre. Option A is the right answer. Decimetre को डी एम पढ़ा जाता है, मतलब D M equal to decimetre, D equal to deci, M equal to metre में कितने होते हैं, टेन सी एम होते हैं। सी एम का मतलब मुख्यमंत्री नहीं, ठीक है, इसका मतलब होता है सेंटीमीटर। यहाँ पर देख सकते हैं one D M equal to ten centimetre. Next है क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, तेरह नंबर। एग्जाम्स में ये भी क्वेश्चन तीन चार बार पूछा जा चुका है, रेलवे में भी पूछा गया है। ये देखिए छोटा जरूर है लेकिन ये क्वेश्चन पूछा गया था पीसीएस के सीसैट में, ठीक है, और भी अदर अदर एग्जाम्स में पूछा गया, इंटरव्यू में भी पूछा जा चुका है ये क्वेश्चन। एक सेंटीमीटर कितने, सॉरी एक इंच कितने सेंटीमीटर के बराबर होता है या एक इंच में कितने सेंटीमीटर होते हैं। एक इंच में, यहाँ पर लिख लेना, एक इंच में कितने सेंटीमीटर होते हैं। क्या होगा राइट आंसर इसका? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जनरली लोग आपसे, आपको जांचने के लिए, आपको एजुकेशन जांचने के लिए मोस्टली लोग यही पूछ लेते हैं, ठीक है। तो पूछा जाता है, जैसे कि एक बार मेरे से ही एक, एक बंदे ने, एक तो वो भी क्या थे, वो भी सर थे, उन्होंने मेरे से पूछा था कि एक इंच में कितने सेंटीमीटर होते हैं, ठीक है।
ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। मतलब आप ढाई सेंटीमीटर समझ सकते हैं। कितना लिखा है? ढाई सेंटीमीटर। आप अगर पॉइंट के रूप में याद करना, नंबर एकदम रटे होने चाहिए। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है मोस्टली लोगों के द्वारा। टू पॉइंट फाइव फोर, कितना? टू पॉइंट फाइव फोर, दो दशमलव चौवन नहीं पढ़ा जाता इसे। आप जनरली आप ऐसे बोल दिया जाता है, दशम दशमलव के बाद या डेसिमल के बाद नंबर को डिजिट के रूप में पढ़ा जाता है, एक एक सिंगल सिंगल, ठीक है। टू पॉइंट फाइव फोर सेंटीमीटर, या आप ढाई सेंटीमीटर याद कर लो कि एक सेंटीमीटर एक इंच इक्वल टू ढाई सेंटीमीटर होता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। ओके, नेक्स्ट है, यहाँ पर देख ले वही बात लिखी हुई है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर फोर्टीन, क्वेश्चन नंबर चौदह पढ़ें फिर इसके बाद आंसर बताएं। ये लिखा है एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं? How many metres are in one kilometres. क्या होगा राइट आंसर इसका? एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है एक हज़ार मीटर होते हैं। कितने? एक हज़ार मीटर। दो किलोमीटर में कितने मीटर होंगे? दो किलोमीटर में कितने होंगे? दो हज़ार मीटर होंगे। कितने? Two thousand. ओके, एक पॉइंट और मैं आपको बता दूं, जैसे कि आपने सुना होगा कि एक मील की दूरी के हिसाब से दौड़ाया जाता है। जो लोग आर्मी, एयरफोर्स, नेवी में क्या होता है, भर्ती देखते हैं, ठीक है, जो लोग भर्ती देखने जाते हैं उन्हें क्या होता है, एक मील दौड़ाया जाता है। कितना? एक मील, इसे वन मील पढ़ा जाता है, वन माइल, ठीक है। तो एक मील इजकल टू कितने क्या नाम मीटर होते हैं? वन मील इजकल टू कितने मीटर होते हैं? ये होता है वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर। अगर इस तरह लिखा जाएगा तो किलोमीटर लिखा जाएगा। अगर इसको हम मीटर में चेंज करें तो सोलह सौ मीटर होगा। कितना? सोलह सौ मीटर। ओके, ये आप लिख लेना। मोस्टली लोग बोलते हैं कि एक मील दौड़ाया गया था वहाँ पर। जैसे सीआरपीएफ की भर्ती होती है, आर्मी की भर्ती होती है, एयरफोर्स, नेवी, ठीक है, कोई भी भर्ती हो जिसमें दौड़ होती है उसमें दौड़ इतनी ही मांगी जाती है, सोलह सौ मीटर, ठीक है। एक मील कहा जाता है, एक मील को मतलब डेढ़ किलोमीटर कहा जाता है। यहाँ पर लिखा है वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर, इसका मतलब होता है एक किलोमीटर ये, आधा किलोमीटर ये, ठीक है, मतलब आधे से थोड़ा ज़्यादा होता है, इसलिए सोलह सौ मीटर पढ़ा जाता है। एक किलोमीटर ये हो जाएगा, इधर डेसिमल के बाद वाला मीटर में चला जाएगा तो सोलह सौ मीटर होता है। एक माइल इजकल टू या एक मील इजकल टू सोलह सौ मीटर आप पढ़ो, चाहे डेढ़ किलोमीटर के आसपास समझ लो। ओके, वन पॉइंट सिक्स जब भी ऑप्शन मिलेगा एग्जाम में तो ऐसा ही मिलेगा आपको ये वाला, ठीक है, वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर या सोलह सौ मीटर। उम्मीद करता हूँ समझे होंगे, ये एक मील इजकल टू होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर पंद्रह, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पढ़ें फिर इसके बाद आंसर बताएं। एक केजी में कितने ग्राम होते हैं? How many gram are in one K G. क्या होगा राइट आंसर इसका? काफ़ी सिंपल है, रोज़ तौलते होंगे इतना तो। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, एक हज़ार ग्राम होते हैं। कितने? एक हज़ार ग्राम होता है। Option C is the right answer. उम्मीद करता हूँ ये सभी क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे। अब यहाँ पर क्या करेंगे, हम रिवीजन करेंगे, फटाफट इनका रिवीजन कर लेते हैं, इन्हें भी समझ लें ताकि आपको पता रहे रिवाइजन में मतलब ज़्यादा कन्फ्यूजन नहीं होगा। One M L equal to कितना होता है, वन सी सी होता है। वन सी सी के मतलब होता है क्यूबिक सेंटीमीटर। सी सी आपको ध्यान रखना है, क्यूबिक सेंटीमीटर, ये जानकारी के लिए आपके लिए। ये लिखा है वन टी एस पी, यहाँ पर वन लगा लेना, टी एस पी मतलब फाइव एम एल के बराबर होता है टी स्पून, टी एस पी का मतलब होता है टी स्पून। फिर नेक्स्ट लिखा है यहाँ पर one table, one table spoon equal to कितना होता है, पंद्रह एम एल होता है। ये सभी पॉइंट लिख लेना, एग्जाम्स में पूछे गए हैं, सी एच ओ में, Staff-Nurse में, ठीक है, और भी कई जगह ये इंटरव्यू में भी पूछे गए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं one table spoon equal to three T S P, एक टेबल स्पून जो होता है वो तीन चाय वाले चम्मच के बराबर होता है, T S P, T S P का मतलब है, ओके। फिर यहाँ पर लिखा है एक लीटर में एक हज़ार एम एल होते हैं, ये भी याद रखना है आपको। फिर इसके बाद यहाँ पर लिखा है एक इंच में two point five four centimetre होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पर एक के जी में एक हज़ार ग्राम होते हैं, जी एम का मतलब होता है ग्राम। फिर नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर लिखा है कि एक मिलीग्राम में एक एम जी, मतलब मिलीग्राम का मतलब है, ज़्यादातर ये सारी चीज़ें यूज की जाती हैं। One M G equal to one thousand M C G, M C G का मतलब है माइक्रोग्राम। ये आपकी जानकारी के लिए मैंने लिखा है, यहाँ पर जो पूरा नाम लिखा है फुल फॉर्म, ताकि आपको पता रहे कि इसका मतलब क्या होता है, ओके। यहाँ पर लिखा है one centimetre equal to ten M M, one centimetre equal to ten M M का मतलब होता है मिलीमीटर, ना कि लीटर, ठीक है। एल होता है तो लीटर होता है, एम है तो मिली मिलीमीटर पढ़ेंगे, ओके। नेक्स्ट है यहाँ पर वन डेसीमीटर, वन डेसीमीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, टेन सेंटीमीटर होते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर वन मीटर, वन मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, ये है हंड्रेड सेंटीमीटर, ओके। नेक्स्ट है वन मीटर में कितने डेसीमीटर, देखिए मीटर को ही कई कई यूनिट होती हैं, अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट उसमें चेंज किया जाता है। मीटर को यहाँ पर सेंटीमीटर में चेंज किया गया, मीटर को यहाँ पर डेसीमीटर में चेंज किया गया, ओके। और आप समझ रहे होंगे। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर वन ऑन्स या ऑन्स पढ़ा जाता है, ऐसे करके लिख दिया जाएगा हिंदी में, या ओजेड लिखा जाता है, ठीक है। तीस एम एल के बराबर होता है, ऊपर डिस्क्राइब किया था, डिटेल्स में आपको बता दिया था। नेक्स्ट है यहाँ पर पॉइंट ये लिखा है eight F L O Z, ये लिखा है, इसका मतलब होता है एफ एल फ्लूइड ओन्स, ये किसके बराबर होता है, एक कप के बराबर होता है, एक कप, ये वाला कप, ठीक है, एक कप के बराबर होता है। एक क्वेश्चन है आपके लिए जो आपको बताना है, इसका राइट आंसर क्या होगा, ये आपके लिए रखा है मैंने क्वेश्चन, ये लिखा है सिक्सटीन नंबर पर, एक कुंटल में कितने किलोग्राम होते हैं, हाउ मैनी किलोग्राम या KG are in one quintal, एक कुंटल में कितने केजी होते हैं, आपको यहाँ पर राइट आंसर सेलेक्ट करना है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। चैनल पे नए इसे सब्सक्राइब करना, लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। और हाँ, हमारे डेली शॉर्ट वीडियो आते हैं अब, ठीक है, क्या होते हैं, शॉर्ट वीडियो आते हैं, आप उन्हें एक मिनट के अंदर वहाँ पर दो क्वेश्चन आपको बताए जाते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और अक्सर एग्जाम्स में पूछे गए क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। और इन फ्यूचर कभी भी वो क्वेश्चन रिपीट हो सकते हैं, पूछे जा सकते हैं, वहाँ पर आपको रिविजन्स का मौका मिलता है, ठीक है। तो आपके पास जब भी समय हुआ करे, उसमें ज़्यादा टाइम नहीं मिलता, लगभग लगभग हम पचास से चालीस सेकेंड के बीच में वो दोनों क्वेश्चन करा देते हैं। अगर आपको आंसर आया करें तो वहाँ पर बताने की कोशिश किया करें, और जो भी डिटेल्स पता हुआ करे तो उसके बारे में आप लिखा करें वहाँ पर। और एक दो दिन में आपको नोटिफिकेशन मिलने लग, मिलने लगेगा। हो सकता है नोटिफिकेशन ना आ रहा हो, लेकिन फिर भी आपकी स्क्रीन पर या आपके ब्राउज में चला जाता होगा, वीडियो आ जाता होगा। एक दो दिन में आपको नोटिफिकेशन उसका मिलने लगेगा अच्छे से, और वहाँ पर कई इंटरेस्टिंग टॉपिक डिफाइन करेंगे और समझाएंगे एक ही मिनट, ठीक है, ज़्यादा टाइमिंग नहीं होगा, एक मिनट के अंदर ही, क्योंकि वो शॉर्ट वीडियो होंगे, ठीक है। तो वहाँ पर जैसे कि मान लो आपको वीडियो पूरी तरह से ना दिख रहे हो क्लियर, तो वहाँ पर क्या होता है, इस तरह के एक सिंबल होता है, इसे मिनिमाइज सिंबल कहा जाता है, ठीक है। आप इसको ओके करेंगे तो पूरी स्क्रीन पर आपके क्वेश्चन आ जाएंगे, ठीक है, आपको अच्छे से दिखने लगेगा। ओके, तो डेली वो शॉर्ट वीडियो दो या तीन अपलोड होंगे, ठीक है, वो एक मिनट के एक मिनट के अंदर होंगे। तो आपको जब भी समय मिले, सोते गाते, जब भी आप टॉयलेट करने भी जा रहा है तो आप देख के जाएं, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा समय नहीं लेते, मैं उसमें बहुत से ज़्यादा बीस सेकंड में मैं एक आंसर बता देता हूँ। ओके, उम्मीद करता हूँ सभी पॉइंट ये क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, thanks for watching, thank you, bye bye, take care.